इस अखंड भारत के साथ हमारा राष्ट्र आत्मनिर्भर बने, स्वच्छ बने, सुंदर बने, समृद्ध और सशक्त बने, यही हमें करना होगा। और उसके लिए जब आत्मनिर्भर गांव होंगे, मेरा गांव मेरी जान, ये सोच पैदा करनी होगी और इसके लिए हमें अपनी जीवन शैली को बदलना होगा। हमें ग्रीड कल्चर से green culture की ओर बढ़ना होगा। ग्रीड कल्चर नहीं, नीड कल्चर। जितनी आवश्यकता है, खरीदने से पहले मैं पूछूं कि मैं क्या मुझे इसकी ज़रूरत है, नहीं तो किसी और की ज़रूरत पूर्ति हो। नीड कल्चर से नए कल्चर की ओर बढ़ना होगा। यूज एंड थ्रो कल्चर से यूज एंड ग्रो कल्चर की ओर बढ़ना होगा। सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग बिल्कुल बंद करना होगा। हमें green culture का निर्माण करना होगा। इसके लिए हम जागें, हमारी चेतना को जगाएं, ताकि जल चेतना जन चेतना बने, जल जागरण जन जागरण बने, जल क्रांति जन क्रांति बने। जल एवं पर्यावरण संरक्षण के लिए साझा प्रयास करें, मिलकर प्रयास करें। इस समय इस देश को अगर कोई ज़रूरत है तो green विजन की ज़रूरत है, क्लीन विजन की ज़रूरत है, सीरीन विजन की ज़रूरत है। क्लीन, ग्रीन और सीरीन प्रोग्राम। हमारे पर्व, हमारे सेलिब्रेशन, हमारे महोत्सव सब ग्रीन हो, हरित हो। हमारा कुंभ ग्रीन कुंभ बने, गंगा जी और गाय का संरक्षण हो, ग्रीन कॉरिडोर बने उसके लिए, ताकि हमारी गंगा के तटों पर, पावन तटों पर, जहां मंत्रों ने झंकृत किया हम सब लोगों को, अब जड़ी बूटियों के मंत्र हों, जड़ी बूटियां हों चारों तरफ, जलदार, जड़दार, छायादार, फलदार लोकल पेड़ लगे, इंडिजिनस ट्रीज लगे, ताकि नदियों के तट, गंगा के तट, यमुना के तट गंदगी से भरे नहीं बल्कि ग्रीनरी से भरे हों। गौ माता का संरक्षण हो और उसके लिए ग्रीन क्रिमेटोरियम बने। एक पहला संकल्प कि गौ से बनी हुई, गौ के दूध से, गौ के घृत से बनी हुई, और वो भी देसी गौ से बनी हुई हम सामग्री का उपयोग करेंगे तो गौ सड़क पे नहीं रहेगी। काम हो गया। कुछ बड़े बड़े संकल्प नहीं करने हैं, इन छोटे छोटे संकल्पों से काम बन जाएगा।